Good morning student, I am kajal rajput at as lecturer at Bharti Group of College Durg. Today's our topic is monetary policy. आइए हम देखते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता है। ये बी कॉम फर्स्ट ईयर का बिजनेस इन्वायरमेंट सब्जेक्ट में एक टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता है। तो अपनी इकोनॉमी को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो टाइम पे इकोनॉमी पॉलिसी जो होती है उसको क्या करती है, फ्रेम करती है। और इकोनॉमिक पॉलिसी का ही हिस्सा होती है क्या, मॉनेटरी पॉलिसी। तो इकोनॉमिक पॉलिसी में के अंडर ही क्या आता है हमारा, मॉनेटरी पॉलिसी। जैसे आप लोगों ने देखा होगा इन्फ्लेशन में क्या है हमारा, जैसा जैसा प्राइस हम बढ़ता जाता है वैसे वैसे इन्फ्लेशन भी बढ़ता जाता है। मतलब प्राइस में जो आना जाना कमी जो भी होता है उसके अकॉर्डिंग हमारी क्या होता है, इन्फ्लेशन बढ़ता जाता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी, पॉलिसी क्या है, क्या है कि जो गवर्नमेंट है जो मनी सप्लाई को क्या करती है, कंट्रोल करके रखती है कि वो किस हिसाब से कितने एरिया में कितना पैसा खर्च करना है वो कंट्रोल करके रखती है, उसको हम मॉनेटरी पॉलिसी बोलते हैं। क्या monetary policy is a part of economic policy of government. तो क्या ये मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू गवर्नमेंट जो है वो मनी सप्लाई को क्या करती है, कंट्रोल करती है। देखिए मॉनेटरी, मॉनेटरी से ही नाम, और क्या है, it influence supply of money, credit policy, rate of interest in India, it is formulated and executed by Reserve Bank of India. तो क्या है देखिए मॉनेटरी, इसके नाम से ही मनी आता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी ऐसी पॉलिसी है जो मनी को सप्लाई को कंट्रोल करती है। क्रेडिट सप्लाई का मतलब है कि हमारी कंट्री की जो कमर्शियल बैंक है वो जनरल पब्लिक को कितना लोन देंगे और किस रेट के ऊपर लोन देंगे, ये सारी चीज़ें जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी ही डिसाइड करेगी। मॉनेटरी पॉलिसी ही क्या करेगी, डिसाइड करेगी और उसे रेगुलेट करेगी। इंडिया में जो मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो बैंकिंग को एपेक्स बॉडी फॉर्मुलेट करती है। मतलब अब बैंक ही की एपेक्स बॉडी क्या है, that is Reserve Bank of India. Apex body क्या है, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India जो है वो क्या मॉनेटरी पॉलिसी बनाएगी और इसको एग्जीक्यूट करेगी। आरबीआई कंट्री के सारे के सारे मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कंट्री है वो सारे के सारे बैंकों को रेगुलेट करती है और इसक, इसकी कोशिश रहेगी और इकोनॉमिक में ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर दे जिससे कि हमारा जो सेविंग है और हमारे इन्वेस्टमेंट जो है वो बढ़ जाए। लोगों को इनकरेज करे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना सेव करें और इसी सेव्ड मनी को कहाँ पर लगाया जाए, इन्वेस्टमेंट पर्पस में लगाया जाएगा। क्या है कि वो जितने भी सेव मनी है वो इन्वेस्टमेंट पर्पस पे लगाया जाएगा तो मॉनेटरी पॉलिसी जो क्या है वो कंट्रोल रहेगी।
तो इसीलिए बोला गया है रेगुलेट बैंकिंग सिस्टम और create formulate environment for saving and investment. फिर मॉनी आप, आप समझ में आ गया आप लोगों को कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, मतलब इकोनॉमिक पॉलिसी का हिस्सा है जो कि क्या, क्या करेगी, हमारे कंट्री में जो सप्लाई ऑफ मनी है उसको क्या कंट्रोल करेगी। आइए अब हम देखते हैं क्या है ऑब्जेक्ट्स ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी। क्या ऑब्जेक्ट्स है मॉनेटरी पॉलिसी की? Encourage economic growth, maintain stability in price level, bring stability in the exchange rate, promoting a neutral monetary policy और फुल एम्प्लॉयमेंट सेविंग। तो फर्स्ट क्या है हमारा, इनकरेज इकोनॉमिक ग्रोथ, मतलब आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना। तो आप लोगों ने देखा ही है कि इकोनॉमिक जो है उसको, उसको क्या करते हैं, वो प्रो इनकरेज करता है। मौद्रिक नीति का उद्देश्य क्या है, तीव्र गति के आर्थिक विकास करना। आर्थिक विकास के से क्या होगा कि देश, देश की जो अर्थव्यवस्था का विकास होगा, देश में खुशहाली का वातावरण रहेगा। अगर इकोनॉमिक कंडीशन खराब होता है तो क्या है, हमारा देश में भी बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी और गवर्नमेंट को भी बहुत प्रॉब्लम आएगी कि अपनी देश की अर्थव्यवस्था को कंट्रोल करना और उसको अच्छे से मेंटेन करना। फिर क्या है हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है, maintain stability in price level, मतलब मूल्य स्तर में स्थायित्व बनाए रखना। तो क्या है, स्वर्णमान में क्या है कि परित्याग पश्चात कीमत स्थिरता मौद्रिक नीति का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि जैसे जैसे स्टेबिलिटी रहेगी, मूल्य में स्टेबिलिटी रहेगी, वैसे ही क्या प्राइस लेवल में अगर स्टेबिलिटी रहती है, अगर मूल्य स्थिरता का अर्थ यह नहीं है कि मूल्यों को कोई परिवर्तन नहीं होगा, होना चाहिए, परंतु इसका अर्थ यह है कि कीमतों में अधिक उतार चढ़ाव नहीं होना चाहिए। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कि ऐसा नहीं है कि दो रुपये का चीज़ को सीधा दस रुपये बढ़ा दिया जाए। तो क्या है, हम अगर धीरे धीरे उसको अगर उसका प्राइस लेवल बढ़ाएँगे तो क्या है वो सही रहेगा। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी का यही ऑब्जेक्टिव है। फिर क्या है, bring stability in the exchange rate, मतलब विनिमय दर में स्थायित्व लाना, जो एक दूसरे को एक्सचेंज करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का करते हैं, जो व्यापक पैमाने पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संचालन के लिए विनिमय स्थायित्व बहुत आवश्यक है। आज की बहुत अर्थशास्त्री के विनिमय दर की स्थिर रखने में क्या होती है, समर्थक है। मतलब अंतर्राष्ट्रीय में जो लेन देन है उसको भी क्या स्टेबिलिटी बनाए रखना बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। फिर क्या है, promoting a neutral monetary policy, promoting के तटस्थ मुद्रा नीति को प्रोत्साहन, कि उसको क्या करें, वो प्रमोट करें न्यूट्रल को। फिर कुछ अर्थशास्त्रियों के इस बात पर जोर दिया है कि मुद्रा की मात्रा में परिवर्तन के कारण ही देश के आर्थिक जीवन में अस्थिरता उत्पन्न होती है।
अतः मौद्रिक नीति के द्वारा इस बात का प्रयास करना चाहिए कि मुद्रा अपने प्रभाव के तटस्थ न्यूट्रल हो जाए। अगर न्यूट्रल होगा, मूल्यों में परिवर्तन वस्तुओं में मांग की पूर्ति को दर्शाना प्रभावित होना चाहिए, लेकिन मुद्रा की मात्रा को कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। अगर वो जैसे जैसे परिवर्तन होगा वैसे वैसे मॉनेटरी पॉलिसी में प्रॉब्लम होगा। तो मॉनेटरी पॉलिसी क्या है अल्टीमेट कि हमको जो भी सप्लाई ऑफ मनी है उसको कंट्रोल करना। फिर क्या है हमारा next point, full employment saving. Full employment मतलब पूर्ण रोजगार के स्तर पर बचत। अग, या अगर हमारी जो अर्थव्यवस्था है उसमें आर्थिक स्थायित्व आवश्यक तथा आर्थिक स्थायित्व सभी संभव हैं, जबकि पूर्ण रोजगार के स्तर पर देश की बचत एवं विनियोग में संतुलन स्थापित किया जाए। इस संबंध में क्या है कि अगर रोजगार सही रहेगा, एम्प्लॉयमेंट रहेगी, तो क्या हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो सही रहेगी, मॉनेटरी पॉलिसी भी सही रहेगी। अगर अर्थव्यवस्था ही नहीं सही नहीं है तो सब चीज़ में क्या होगा, गड़बड़ आ जाएगा। तो ये क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी है कि इकोनॉमिक ग्रोथ को कैसे इंकरेज करें, स्टेबिलिटी रखें प्राइस लेवल में, एक्सचेंज रेट में जो अंतर्राष्ट्रीय से एक्सचेंज हो रहा है उसमें स्टेबिलिटी रखें, फिर प्रमोटिंग और न्यूट्रल मॉनेटरी पॉलिसी और फुल एम्प्लॉयमेंट सेविंग। अब हम देखते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी। क्या इम्पोर्टेंस है मॉनेटरी पॉलिसी की? Encouraging saving, maintaining balance of payment, suitable interest rate of policy, maintaining balance of monetary, importance of appropriation area. तो फर्स्ट क्या है हमारा, इंकरेजिंग सेविंग। क्या है, बचतों को प्रोत्साहन करना। आर्थिक विकास हेतु विदेशी पूंजी के स्थान पर आंतरिक पूंजी को अधिक महत्व दिया जाना चाहिए। जो हमारे फॉरेन कंट्रीज की जो मुद्रा है उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हम लोग को इंडिया का देना चाहिए कि विकास के लिए वित्तीय प्रबंध एक अनिवार्य शर्त है। मौद्रिक नीति अपनी क्रियाओं के द्वारा बचतों को क्या करती है, प्रोत्साहित करती है और विकास हेतु वित्तीय प्रबंध करती है। अगर मैनेजमेंट करती है, जैसे जैसे इनकरेज, अगर से, सेविंग अच्छी रहेगी तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और हमारे विदेशों के जो भी चीज़ हैं उसको कम यूज़ करना चाहिए और हमारे राष्ट्र के जो चीज़ हैं उसको ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। तो इससे क्या है, हमारी सेविंग ज़्यादा होगी। फिर क्या है, मेंटेनिंग बैलेंस ऑफ पेमेंट, मतलब भुगतान संतुलन को बनाए रखना। भारत जैसा विकासशील देश में आयात अधिक होने से भुगतान संतुलन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। मौद्रिक नीति द्वारा विनिमय दरों को स्थिर रखा जा सकता है। अगर हम ये मॉनेटरी पॉलिसी अगर हम अप्लाई करते हैं तो हम अपने देश का जो भी है प्रॉब्लम है उसको बैलेंस, जो भी पेमेंट करना है हमको, जो भुगतान करना है उसको सही तरीके से कर सकते हैं।
फिर है हमारा क्या है? सुटेबल इंटरेस्ट रेट पॉलिसी मतलब उपयुक्त ब्याज पर दर नीति। कैसे हम अर्थ, जो हमारे अर्ध विकसित देश हैं, वहाँ केंद्रीय बैंक के द्वारा उपयुक्त मुद्रा नीति के माध्यम से ब्याज दर की उचित नीति को निर्धारित किया जा सकता है कि जैसा मैंने आपको पहले ही भी बताया कि जो भी पॉलिसी है, जो भी लोन है, वो सब reserve bank of India decide करती है कि कितने रेट में देना है, किस रेट में देना है। अगर रेट सही रहेगा तो भी क्या होगा, ब्याज दर नीति से सुटेबल इंटरेस्ट मिलेगा तो उससे भी क्या है, हमारी अर्थव्यवस्था सुधरेगी। फिर क्या है, मेंटेनिंग बैलेंस ऑफ मॉनेटरी, मतलब मौद्रिक संतुलन बनाए रखना। मौद्रिक नीति द्वारा मुद्रा की मांग एवं पूर्ति में संतुलन स्थापित किया जा सकता है। अत्याधिक पूंजी की पूर्ति क्या है, साख का विस्तार करके ही की जा सकती है। तो इसलिए क्या है, हम लोग को मॉनेटरी जो है उसको भी बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है, सप्लाई ऑफ कंट्रोल को भी करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। फिर क्या है, इम्पॉर्टेंट इन एप्रोप्रिएशन एरिया, मतलब विनियोजन के क्षेत्र में महत्व। जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं हम, उसको क्या महत्व है कि आर्थिक विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु बचतों को उचित विनियोजन किया जाना आवश्यक है। अगर हम ज़्यादा अपनी आर्थिक स्थिति सही रखना चाहते हैं तो हमको सेविंग करना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ भी हमको मॉनेटरी पॉलिसी दिखा सिखाता है कि कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं और उस चीज़ को सेविंग कर सकते हैं और उसको हम सही जगह में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो सो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता है। Okay, thank you.